Hello guys, welcome back on the YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं ड्राफ्टिंग वर्चुअल मैसेजेस के बारे में। ये राइटिंग स्किल का पार्ट है 12th English Maharashtra board में और सबसे इजी है। इसे सबसे इजी कहेंगे तो गलत नहीं होगा, चार मार्क्स के लिए है। तो आप ये वीडियो देखो पाँच छः मिनट का, आपका पूरा चार मार्क्स मिल जाएगा, हाथ में रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट। तो देखो इसमें सबसे पहले ये जान लो कि क्वेश्चन कैसा आता है। तो जनरली एक क्या होता है ना, टेलीफोन पर दो लोगों के बीच में बातचीत हुई होती है और जो बातचीत होती है दो लोगों के बीच में एक किसी तीसरे मेन आदमी के लिए होती है। तो जो दूसरा आदमी फ़ोन उठाता है वो तीसरे आदमी के लिए एक छोटा सा मैसेज लिखता है कि ये फ़ोन पर क्या बातचीत हुई थी उसके लिए। तो सिंपली ये ऐसा होता है। तो यहाँ पर देखो दो लोगों के बीच में बातचीत हुई है, यहाँ पर आशना और मिस्टर सिंह, ये दो लोगों के बीच में बातचीत हुई है और मिस्टर सिंह को ये मैसेज जो है ये रंजीत के लिए लिख लिखना है, मतलब रंजीत के लिए रखना है कि क्या बातचीत हुई थी, क्योंकि रंजीत मेन आदमी होगा यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर आशना बोलती है और मिस्टर सिंह, और यहाँ पर लास्ट में क्या लिखा है, since mister Singh had to go for his morning walk he left a message for Ranjit. यानी कि जनरली जो सबसे पहले आशना ने फ़ोन किया था तो रंजीत के लिए फ़ोन किया था, लेकिन रंजीत था नहीं यहाँ पर, तो मिस्टर सिंह ने उठा लिया था। तो वही मिस्टर सिंह का काम ये है कि इसको ये मैसेज, मिस्टर सिंह को मैसेज रंजीत तक पहुंचाना है, जो ओरिजिनली मैसेज रंजीत के लिए ही था। तो यही होता है ड्राफ्टिंग ऑफ वर्चुअल मैसेज, यानी कि फ़ोन पर हुई बातचीत का मैसेज तीसरे आदमी को पहुंचाना। तो देखते हैं कि अब इसका आंसर कैसा लिखना है, लेकिन सबसे पहले इसके रूल जान लो। सबसे पहले फॉर्मेट है, तो डेट लिखना है। डेट में सिर्फ जो तारीख रहेगा और जो महीना रहेगा वही लिखना है, ईयर नहीं लिखना है, क्योंकि ये मैसेज आपको उसी दिन देना होता है, एक दो साल बाद नहीं। उसके बाद टाइम लिखना होता है, name of the person to whom the message is directed, यानी कि किसके लिए मैसेज है, किसको भेजा जा रहा है मैसेज, ऊपर लिखोगे। और बॉडी ऑफ द मैसेज, यानी कि मैसेज का मेन पार्ट तीन चार लाइन छोटा सा ये होता है, बड़े लेटर जैसा नहीं होगा। उसके बाद नेम ऑफ द राइटर, यानी कि कौन भेज रहा है। तो चलो इसका आंसर देख लेते हैं। उससे पहले कुछ और पॉइंट्स हैं। तो यहाँ पर देखो, while writing the body of the message the following point have to be kept in mind, only the most important detail should be written, यानी कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिटेल है वही लिखना होगा, थोड़ा सा ही। उसके बाद no new information should be added, यानी कि जो बातचीत हुई थी वही इन्फॉर्मेशन लिखना है, एक्स्ट्रा अपने से बना के कुछ नहीं लिखना है। उसके बाद ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस, इनडायरेक्ट और reported speech should be used and simple language में लिखना है। और आपका मैसेज भेजने से पहले उसे एक बार अच्छे से चेक कर लो, उसके बाद सबमिट करो, सेंड करो। तो ये हो गया पॉइंट्स और ये हो गया फॉर्मेट। अब हम इसका आंसर देखते हैं, जो अभी हमने बातचीत देखी थी आशना और मिस्टर सिंह के बारे में, किसको भेजना था, रंजीत को।
देखो कैसे लिखना है, फॉर्मेट हमने देख लिया है। तो सबसे पहले डेट रहेगा, जैसे यहाँ पर है फोर्टीन अक्टूबर, तो ऐसे ही आप लिख सकते हो, ईयर नहीं लिखना है, आप ऐसे लिख सकते हो फोर्टीन टेन यानी कि तारीख और महीना, या फिर ऐसे लिख सकते हो फोर्टीन अक्टूबर, तारीख नंबर में और जो महीना रहेगा वो आप उसका स्पेलिंग लिख सकते हो। ऐसा दो तरीके से लिख सकते हो। उसके बाद टाइम, और ओरिजिनल किसके लिए था, रंजीत के लिए था, तो इसके बीच में आपका बॉडी आएगा, जो भेजा, जिसको भेजा जा रहा है उसका नाम लिखने के बाद क्या था मैसेज वो यहाँ पर रहेगा। तो जैसे यहाँ पर आशना और मिस्टर सिंह के बारे में बात हुई थी, बातचीत हुई थी, तो मिस्टर सिंह जो हैं वो रंजीत के पिता हैं, तो ये यहाँ पर लिखा गया है कि आशना ने कॉल किया था, पास्ट टेंस में लिखना है कि आशना ने कॉल किया और उसके बाद वो चाहती है कि आज आप स्कूल में जाओ तो अपना बायोलॉजी का नोटबुक लेकर जाओ, और यहाँ पर जो भी बायोलॉजी का नोट्स था वो भी देखना चाहती है डैड। तो रंजीत के पिता थे मिस्टर सिंह। तो ऐसा हो गया सिंपल सा ये आपका ड्राफ्टिंग अ वर्चुअल मैसेज। एक तो ऐसा आ सकता है क्वेश्चन, यानी कि दो लोगों के बीच में डायलॉग राइटिंग जैसा रहेगा और आपको सिंपल थोड़ा सा एक मैसेज लिखना होगा, ऐसा आ सकता है, या फिर एक थोड़ा सा मैसेज होगा और आपको दो लोगों के बीच में डायलॉग राइटिंग बनाना होगा, तो ऐसा भी हो सकता है। बड़ा ही ईजी है, सिंपल सा है। मैसेज जो रहेगा आपका बॉडी यहाँ पर ये सिर्फ थोड़ा सा लिखना है पास्ट टेंस में कि उसने फ़ोन किया था, उसका क्या काम था, बस इतना ही सिंपल सा। जो इन्फॉर्मेशन डायलॉग राइटिंग में दिया रहेगा वही लिखना होगा, एक्स्ट्रा नहीं लिखना होगा। ऊपर भेजने, जिसको भेजा जा रहा है उसका नाम और नीचे जो भेज रहा है लिख कर, यानी कि जिसको फ़ोन आया था सामने से फर्स्ट उसका नाम, यानी कि जो भेज रहा है मैसेज, बस सिंपल सा है। सो, बस यही था ड्राफ्टिंग ऑफ वर्चुअल मैसेज, बहुत ही छोटा सा है, अगर आप इसे समझ लोगे तो चार मार्क्स आपके हाथ में आ जाएंगे। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।